C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है कक्षा दो की हिंदी की ध्वनी पुस्तक सारंगी प्रिश्ट साथ पाठ चौदह मिलकर पढ़िये शीर्शक बीज मुझे एक बीज मिला मैंने उसको गमले में डाला मैंने उसे पानी दिया और बहुत सारी धूप क्या यह पेड है? क्या यह जाडी है? क्या इसमें फूल होंगे? क्या इसमें फल होंगे? क्या यह लंबा उंचा होगा? क्या यह छोटा ही रहेगा? मुझे नहीं पता, कोई फर्क नहीं पढ़ता लेखिका दीपा बलसावर इस प्रिष्ट पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें एक बालक एक गमले में बीज को बोटी रखी है क्योंके वो बाग में है तो पीछे पेड नजर आ रहा है और उपर एक पक्षी उड़ता दिखाई दे रहा है खोजें जाने किसी पुराने बरतन या गमले में काले चनों को बोई कुछ ही दिनों बाद चनों से हरे भरे छोटे छोटे डंठल और पत्ते उगने लगेंगे देखें उन्हें उगने में कितना समाई लगता है और कितना पानी और धूप प्रिष्ट एक सट बात चीप के लिए एक, बीज कहा मिला होगा? दो, पेड और जाडी में कोई फर्क होता है क्या? तीन, कहानी में क्यूं कहा गया है कि कोई फर्क नहीं पड़ता? चार, क्या आपने कभी बीज बोया है? या किसी और को बीज बोते देखा है? पांच, बीज बोने के लिए रिक्तस्थान, रिक्तस्थान और रिक्तस्थान की आवश्रक्ता पड़ती है. इन दिये गए चित्रों के नाम आपको रिक्तस्थान में लिखने हैं. चह, बीज में रिक्तस्थान भी लग सकते हैं, और रिक्तस्थान भी. इन दिये गए चित्रों के नाम आपको रिक्तस्थानों में लिखने हैं, बच्चों. रंग भरिये. यहाँ पर बाई और एक रंग बिरंगा मोर दिख रहा है, और दाई और एक मोर का चित्र नजर आ रहा है. आपको इस दूसरे दिये गए मोर के चित्रों को रंगों से भरना है. सारंगी, वाचनस्वर, बावला कोचर और ममता मलकानी, तखनीकी निर्देशन, बटी लैंग लिंग्डो, ध्वन्यंकन, मयंक कुमार, निर्मान सहयक, तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्मान, विमलेश चोधरी, तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत झाल